नमस्कार साथियों। साथियों, जैसा मुझे पूरा अंदाजा था कि Madhya Pradesh में विधानसभा चुनावों से पहले Madhya Pradesh में जिले बनकर तैयार हो जाएंगे, क्योंकि Madhya Pradesh में जिलों का निर्माण देखा जाए तो एक तरह का चुनावी लॉलीपॉप है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, अभी एक मिनट के अंदर इस बात को मैं पूरा स्पष्ट कर दूंगा, ठीक है। तो अभी फिलहाल ये बात की गई है, आज तारीख पांच अक्टूबर है, तो Madhya Pradesh के अंदर राजस्व विभाग का जो गजट नोटिफिकेशन है वो आ चुका है, जिसमें कहा गया है कि छिंदवाड़ा के अंदर से पांढुर्णा और सौंसर को मिलाकर यहाँ पे पांढुर्णा जिला बनाया जाएगा, जिसमें से चौहत्तर हलके पांढुर्णा तहसील के अंदर और यहाँ पे एक सौ सैंतीस हलके यहाँ पे सौंसर तहसील में शामिल किए जाएंगे। तो यहाँ पे पहला जो जिला बनने वाला देखिए वो पांढुर्णा बनने वाला है, बहुत ही फेमस है छिंदवाड़ा के अंदर। सुनिए ध्यान से, तो छिंदवाड़ा से अलग किया जाएगा। दूसरा हम देखिए जब बात करेंगे तो दूसरा यहाँ पे बनने वाला जिला है साथी, उसका नाम है मैहर जिला। तो दूसरा जिला यहाँ पे बनाया गया मैहर, जिसके अंदर यहाँ पे मैहर, अमरपाटन और रामनगर को मिलाकर यहाँ पे मैहर जिला बनाया गया। और आचार संहिता लगने से पहले इसे यहाँ पे घोषित कर दिया गया, मतलब यहाँ पे जिले बनके तैयार हो जाएंगे। और इस तरह से अब Madhya Pradesh में टोटल पचपन जिले हैं। कितने जिले हैं? पचपन जिले हैं। और इससे पहले इसी साल यहाँ पे मऊगंज को Madhya Pradesh का तिरपनवां जिला बनाया गया था। तो रीवा से अलग करके मऊगंज Madhya Pradesh का तिरपनवां जिला बनाया। अब देखिए मुद्दा वो नहीं है, मुद्दा यह है कि Madhya Pradesh में जिलों की घोषणा और भी की गई है। तो Madhya Pradesh के अंदर यहाँ पे और भी जिले बनाने की घोषणा की गई है, जिसके अंदर देखिए नागदा को और यहाँ पे पिछोर को भी जिला बनाने की जो घोषणा है वो कर दी गई है। तो संभवतः जिलों की संख्या आपको और भी आगे दिखाई दे सकती है Madhya Pradesh के अंदर। बच्चे अपडेट कर लीजिएगा अपने आप को। अब बच्चे देखिए मुद्दा वो नहीं है, मुद्दा क्या है जरा समझिएगा। मैंने जैसा आपको स्टार्टिंग में कहा था वीडियो की कि Madhya Pradesh में जिलों का निर्माण बच्चे एक तरह का चुनावी लॉलीपॉप है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, उसका रीजन समझिए कि Madhya Pradesh में जब जब विधानसभा के चुनाव हुए हैं मैक्सिमम जगह पर, खासकर उन्नीस सौ अंठानवे के बाद, तब तब पांच वर्षों के अंदर इन्हें जिले बनाने की याद आ जाती है। इसकी सबसे पहले शुरुआत उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी। खैर उन्नीस सौ बहत्तर में दो ही जिले बनाए गए थे, भोपाल, राजनांदगांव। लेकिन उन्नीस सौ अंठानवे से ये जो प्रक्रिया है ना बेटा टूटी नहीं है, मतलब ये जो क्रम है टूटा नहीं है। उन्नीस सौ अंठानवे के विधानसभा चुनाव चुनावों से पहले Madhya Pradesh में सोलह जिले बने थे। इसके बाद दो हज़ार तीन में जब Madhya Pradesh में विधानसभा चुनाव थे ना साहब, तो तीन नए जिले बनाए गए थे। इसी प्रकार से दो हज़ार आठ में जब विधानसभा चुनाव थे तो दो नए जिले बनाए गए थे। इसी प्रकार से दो हज़ार तेरह में विधानसभा चुनावों से पहले एक जिला बना था। दो हज़ार अठारह के अंदर बच्चे एक जिला बना था। और दो हज़ार तेईस का जो विधानसभा चुनाव हुआ है ना, उससे जस्ट पहले अभी यहाँ पे तीन जिले बन चुके हैं और दो जिले और प्रस्तावित हैं, तो जिलों की संख्या बढ़ चुकी है। समझ गए छोटा सा पॉइंट। तभी मैं ये कह रहा था कि क्यों Madhya Pradesh के अंदर यहाँ पे जिलों का जो निर्माण है ये चुनावी लॉलीपॉप है। बाकी आप जो चाहे कमेंट कर सकते हैं। तो साथियों अगर ये सेशन पसंद आया है तो कमेंट जरूर कीजिएगा और आपके जो भी बहुमूल्य विचार हैं आप अपने विचारों को नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर ले सकते हैं। और जिन साथियों को ये परिवार पसंद आ रहा है आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इस परिवार के साथ जुड़ने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।